नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में इस वीडियो में बात करेंगे College of Medicine G&M Hospital कल्यानी की जो West Bengal में आई है बताएंगे कि All-Innia Quota और State Quota में क्या Accepted Cut-Off रेने वाला है सबसे पहले बात करतें इस College की seat metric के बारे में दोस्तों इस College में Total MBBS की seat है वो 100 है All-Innia Quota के जो seat है वो 15 है और State Quota के जो seat है वो 85 है अब बात करतें जो लोग All-Innia Quota से बिलोंग करतें उसके लिए क्या Accepted Cut-Off हो सकता है जनरल के बात के तो 518 to 585, OBC में है 580 to 585, SC में है 465 to 470 और ST में है 440 to 445 इतना Accepted Cut-Off हो सकता है जो All-Innia Quota से बिलोंग करते हैं दोस्तों बात करतें जो State Quota से बिलोंग करतें वेस्ट बेंगोल से बिलोंग करते हैं उसके लिए क्या Accepted Cut-Off हो सकता है जनरल में है 532 to 535, EWS में है 510 to 515, BCA में है 525 to 530 और BCB में है 522 to 525, SC में है 319 to 395 और ST में है 252 to 210 इतना Accepted Cut-Off हो सकता है जो वेस्ट बेंगोल से बिलोंग करते हैं दोस्तो यह डिटेल थी College of Medicine G&M Hospital कर्णियान की जिनमें हमने बताया All-Innea Quota और State Quota में Accepted Cut-Off क्या रह सकता है